बैटल गराउन्ड मोबाइल इंडिया गैम अभी तक फाइनल लॉंच नहीं हुआ है तो इस वीडियो मैं आपको बताऊँ कि आप इससे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने फोन में second आपको एक OBB फाइल डाउनलोड करनी है इसका भी लिंक आपको description में मिल जाएगा दोनों का process डाउनलोड करने का एक ही जैसा है APK को डाउनलोड करने के बाद तुरंट आपको इसे install कर लेना है जैसे ही आप अपने phone में Battleground Mobile India APK को install कर लेते हैं आपको इसे open करना है open करने के बाद में आपको अपने phone की फाइल को open करना है और आपको internal storage में जाने है अपने phone की और वहाँ पर आपको Android का option दिखेगा और इसके बाद आपको OBB folder को open करना है और इसके बाद आपको com.pubg mobile ऐसे कुछ एक folder दिखेगा इसे आपको open करना है और इसमें आपको जो आपने OBB फाइल डाउनलोड की थी उसे copy करकर इस folder में paste करना होगा इसके बाद आपको Battleground Mobile India को open करना है इसके बाद कुछ permission मागेगा आपसे तो इसके बाद Battleground Mobile India आप आसनी से खेल सकते हैं आपको इसमें internal download भी करना पड़ेगा graphic जैसे ही game को आप open करने तो आपको login करना है और आप अपना data transfer कर सकते हैं अगर आपको data transfer करना है तो इसके बारे में मैंने video बना रखी है link आपको description मिल जाएगा आप अपनी PUBG Global ID का data Battleground Mobile India में आसनी से transfer कर सकते हैं link आपको description में मिल जाएगा video का तो इस तरीके से आप अपने phone में आसनी से Battleground Mobile India download करकर खेल सकते हैं अगर आपको कुछ problem आती है तो आप comment जरू करना मैं आपके comment क्या reply करने की पूरी कोशिश करूँँगा तो मिलते हैं next video में thanks for watching